हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है आज के इस वीडियो में। और आज हम लोग देखेंगे इतिहास का विषय जो हमने शुरू किया था और हमने प्राग ऐतिहासिक काल तक देख चुका है। अगर आप लोग इसका पहला भाग नहीं देखें तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा, वहां से भी जाके आप लोग देख सकते हैं। तो आज का हम लोग शुरू करने जा रहे हैं वो है आदि ऐतिहासिक काल। ठीक है, आदि ऐतिहासिक काल को हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि ये आदि ऐतिहासिक काल जो होता है वो इस काल में मानव द्वारा लिखी हुई बहुत सारी लिपियों को यहाँ पे देख पाते हैं। लेकिन यहाँ पे खास बात यह है कि जो लिपि हम लोग देखते हैं वो उसको हम लोग पढ़ नहीं सकते हैं। जो उसमें जो लिखने का जो तरीका था, उसका जो स्क्रिप्ट था, उसको हम लोग नहीं जान पाते हैं। वो सारी बातों को यहाँ पे हम लोग देखते हैं। पर हमने ये यहाँ पे देखना शुरू किया है कि ये जो आदि ऐतिहासिक काल जो है वहाँ पे हम सबों को लिखित साक्ष्य प्राप्त होते हैं, लेकिन वे जो स्क्रिप्ट यूज़ करते थे उनको हम लोग अभी तक वर्तमान समय में भी उसको हम लोग पढ़ नहीं पाए हैं। ठीक है, तो और यहाँ पे ये भी कहा जाता है कि जो इस काल से जितने भी जानकारी हम लोगों को प्राप्त हुई है वो पुरातात्विक साक्ष्य के रूप में प्राप्त हुई है, है ना। पुरातात्विक साक्ष्य क्या होता है? जो आर्कियोलॉजिस्ट जो होते हैं, जो उत्खनन के द्वारा और रिसर्च माध्यम के द्वारा ये सारी जानकारी प्राप्त करते हैं, वे सारी बातें होती हैं, वही होता है आपका पुरातात्विक साक्ष्य। तो ये जो आदि ऐतिहासिक काल है इसको हम लोग सिंधु सभ्यता के रूप में भी इसको देख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे सिंधु सभ्यता के माध्यम से हमें बहुत सारे लिखित साक्ष्य प्राप्त हुई है, लेकिन उसको अब तक हम लोग नहीं पढ़ पाए हैं कि इस पे लिखा हुआ क्या है। ठीक है, तो अब हम लोग देखते हैं ये सिंधु सभ्यता से ही इसको रिलेट करेंगे। तो ये जो सिंधु सभ्यता जो है वो एक सिंधु नदी के तट पे स्थित है। ठीक है, सिंधु नदी के किनारे पे इस सभ्यता को पाया गया है और इसी के कारण से इस सभ्यता को सिंधु सभ्यता भी कहा जाता है। ठीक है, और इसकी जो जानकारी हम लोगों को जो हुई है वो हड़प्पा में जो खुदाई के दौरान हम लोगों को प्राप्त हुई है, क्योंकि जो पुरातात्विक साक्ष्य की बात यहाँ हो रही है तो पुरातात्विक साक्ष्य का कार्य क्या है? उत्खनन काम करना है। तो ये हड़प्पा में इसकी खुदाई हुई और सबसे पहले इस सभ्यता की जानकारी हमें हड़प्पा से ही प्राप्त हुई थी। इस कारण से इसे भी हम लोग सिंधु सभ्यता के साथ साथ hadappa sabhyata भी कहते हैं। ठीक है, इतना बात समझ में आ गया। और ये जो सभ्यता है इसकी जानकारी हम लोगों को चार्ल्स मैसन के द्वारा प्राप्त हुआ था। ठीक है, चार्ल्स मैसन एक सर्वेक्षणकर्ता भी थे, माफ कीजिएगा सर्वेक्षणकर्ता नहीं थे, वे एक ब्रिटिश अधिकारी थे। ठीक है, ब्रिटिश अधिकारी थे और उन्होंने ही इसकी जानकारी हमें प्राप्त कराई थी। और इस सभ्यता का जो सबसे पहला सर्वेक्षण किया है वो जेम्स कनिंघम के द्वारा किया गया है। ठीक है, जॉर्ज कन, जेम्स कनिंघम के द्वारा इसका सबसे पहला सर्वेक्षण काम शुरू किया है। और ये जो सिंधु सभ्यता जो है वो तेरह लाख वर्ग किलोमीटर की दूरी पर फैला हुआ हम लोग इसको देख पाते हैं। और आगे हम लोग देखते हैं कि जो सिंधु सभ्यता का जो नामकरण हुआ है, जो सिंधु सभ्यता नाम पड़ा है, वो जॉन मार्शल के द्वारा पड़ा है। जॉन मार्शल ने इस सभ्यता का नाम सिंधु सभ्यता रखा। और सिंधु सभ्यता का नाम क्यों पड़ा? क्योंकि ये जो सभ्यता है वो सिंधु नदी घाटी के किनारे ही स्थित है, इस कारण से पड़ा है। चलिए अब यहाँ पे मैं एक आप सबों को बात बोलने जा रहा हूँ कि अगर आप लोग वीडियो देख रहे हैं और अगर आप सबों को वीडियो क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो अपना जो वीडियो का जो क्वालिटी है उसको थोड़ा सा हाई कर दीजिए, चार सौ से ऊपर ही रखिए, ताकि इसका मन जो भी है वो आप सबों को क्लियर दिख पाए। क्योंकि जो इसका लास्ट वीडियो मैंने बनाया था इसमें बहुत सारे लोगों ने मैसेज किया था कि वीडियो क्लियर नहीं है, तो इसलिए आप लोग थोड़ा रेजुलेशन जो है वीडियो का क्वालिटी जो है उसको थोड़ा सा बढ़ा लीजिए। आगे है जो सिंधु सभ्यता की जो पहली खुदाई की थी हड़प्पा में, उन्होंने दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। और ये जो सिंधु सभ्यता है, जो उसका आकार है, उसका जो क्षेत्रफल है, जो क्षेत्र एरिया है, वो त्रिभुजाकार के रूप में हमें दिखाई पड़ता है। जैसा आप सभी कोई यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आप लोग दिया हुआ है कि जो त्रिभुजाकार के रूप में हम लोगों को दिखाई देता है, तो यहाँ पे जो सबसे ऊपरी जो क्षेत्र है वो आपका मांडा कहलाता है। ठीक है, मांडा। ठीक है, और अगर पूरब की ओर जाते हैं तो वो हो गया आलमगीर हो गया, आलमगीरपुर हो गया। ठीक है, जो हिंडन नदी के किनारे स्थित है। अब पश्चिम में जाते हैं तो सुतकांडेर है ना, वो है आपका दास्क नदी के किनारे है। और अगर दक्षिण में जाते हैं तो दयामाबाद जो है वो यहाँ पे है, जो प्रवरा नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, और ये जो सभ्यता है विश्व की सबसे पहली शहरी सभ्यता के रूप में इसको देखा गया है। और इस सभ्यता का जो विकास की बात है वो पच्चीस सौ ईसा पूर्व से लेकर सत्रह सौ ईसा पूर्व के मध्य में बताया गया है।
जैसे यहाँ पे अभी मैंने मानचित्र के माध्यम तो नहीं, ये चित्र के माध्यम से आप लोगों को बताया। तो जैसे यहाँ पे है, अगर पश्चिमी एरिया कहते हैं तो वो हो गया पाकिस्तान का जो सुतका कंडेर जो जगह है पाकिस्तान में, वहाँ पे ये है सुतका कांडेर। और अगर उत्तरी क्षेत्र में जाते हैं तो मांडा करके जगह है जो कश्मीर में है, जो चिनाब नदी के किनारे है। और अगर पूर्वी क्षेत्र में जाते हैं तो उत्तर प्रदेश में है आपका आलमगीरपुर, जो हिंडन नदी के किनारे स्थित है। और अगर दक्षिण की बात करते हैं तो दयामाबाद जो है वो आपका महाराष्ट्र में स्थित है, जो प्रवरा नदी के किनारे स्थित है। चलिए अब हम लोग थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं सिंधु सभ्यता के कुछ प्रमुख स्थल के बारे में। तो सबसे पहले है हड़प्पा। हड़प्पा से ही शुरुआत हुआ क्योंकि खुदाई का जो काम है दयाराम साहनी के द्वारा किया गया सबसे पहले, तो इसलिए इसको hadappa sabhyata भी कहा जाता है। तो इसलिए हड़प्पा से इसकी शुरुआत करते हैं। तो ये hadappa sabhyata जो है, हड़प्पा जो क्षेत्र है उसका जो खुदाई किया है दयाराम साहनी के द्वारा किया गया है। और ये जो है आपका रावी नदी के किनारे स्थित है। और वर्तमान में यह जो हड़प्पा है वो पाकिस्तान के क्षेत्र पे चला गया है। और पाकिस्तान के ही माउंट गोमरी के एक जिला है, डिस्ट्रिक्ट है, वहीं पे यह hadappa sabhyata माने हड़प्पा जो जगह है, हड़प्पा स्थल है, वहीं पे स्थित है। अब बात करते हैं जब उत्खनन कार्य कराया जा रहा था तो यहाँ से बहुत सारे चीज़ें प्राप्त हुई है, जैसे कुम्हार की चाक और अन्नागार, श्रमिक आवास, मातृदेवी की मूर्ति, लकड़ी की ओखली, लकड़ी का ताबूत और आपका सैंतीस कब्रिस्तान प्राप्त हुआ है, हाथी के कपाल प्राप्त हुए हैं, स्वास्तिक चिन्ह भी हम लोगों को यहीं से प्राप्त हुआ है। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे देख पाते हैं कि यहाँ का जो सबसे महत्वपूर्ण अगर बात करते हैं तो यहाँ पे अन्नागार देखने को मिला है, स्वास्तिक चिन्ह देखने को मिला है। तो इसके माध्यम से हम लोग धार्मिक स्थिति की जानकारी भी यहाँ पे हम लोग प्राप्त कर पाते हैं हड़प्पा से। ठीक है, अब चलिए मोहनजोदड़ो की ओर चलते हैं। मोहनजोदाड़ो, ठीक है, जो है बात हुई 1921 में इसका उत्खनन उत्खनन कराया गया। उत्खनन किसके द्वारा कराया गया? तो वो किया कराया गया राखल दास बनर्जी के द्वारा कराया गया। और ये जो मोहनजोदाड़ो जो है वो वर्तमान में पाकिस्तान के क्षेत्र में लरकाना जिले जो है वहाँ पे स्थित है। और ये जो मोहनजोदाड़ो है आपका सिंधु नदी के तट पर स्थित है। हड़प्पा किस नदी के तट पर है? रावी नदी के तट पे। और मोहनजोदाड़ो जो है आपका सिंधु नदी के तट पे स्थित है। और ये जो सिंधु सभ्यता है उसका ये सबसे बड़ा शहरों में से एक है।
राजनीतिक स्तर पे भी ये जो शहर है मोहनजोदाड़ो वो काफ़ी अहम योगदान देता है। तो इसलिए ये एक बड़े शहरों में से एक था और इसी शहर में आपका बहुत सारे कब्रिस्तान भी यहाँ पर देखने को प्राप्त होते हैं। तो इसी कारण से इस क्षेत्र को मृतकों का बहुत बड़ा टीला के रूप में भी यहाँ पे प्राप्त हुआ है। इसको हड़प्पा मोहनजोदाड़ो को मृतकों का टीला के रूप में भी इसको हम लोग जानते हैं, ठीक है। और इस क्षेत्र पे आपको पुरोहित आवास, घर में कुआं, विशाल स्नानागार, अन्नागार, सूती वस्त्र और सबसे चौड़ी सड़क और सभागार, पशुपति शिव की मूर्ति और कांसे की नर्तकी और तांबे का ढेर यहाँ पे प्राप्त हुआ है। तो यहाँ पे मुख्य रूप से अगर हम लोगों को जानना होगा तो मुख्य रूप से आपका क्या है, विशाल अन्नागार, माफ कीजिएगा स्नानागार, ठीक है। यहाँ पे बहुत बड़ा स्नानागार प्राप्त हुआ है, ठीक है। और घर में कुआं मिले हैं, पुरोहित आवास। पुरोहित आवास से क्या प्राप्त जानकारी प्राप्त होता है कि जो पहले का जो ज़माना था प्राचीन काल में, तो वहाँ पे पुरोहित का ही शासन चलता था। पुरोहित जो कहते थे वही मान्य होता था। तो ये चीज़ है। तो इसी सभ्य समझ सकते हैं कि मोहनजोदाड़ो में आपका बड़ा शहर था और राजनीतिक रूप से भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान था, ठीक है। तो ये सारी यहाँ से चीज़ें हम लोगों को प्राप्त होती है। चलिए अब हम लोग चलते हैं किधर, चहुंदड़ों की ओर, ठीक है। जो चहुंदड़ों जो जगह है आपका उन्नीस उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में खुदाई हुआ है, गोपाल माजुमदार के द्वारा किया गया है। और ये भी जो है चहुंदड़ो जो है पाकिस्तान के सिंधु नदी के तट पर ही स्थित है। यह एकमात्र शहर है, ठीक है, जो दुर्ग रहित है, ठीक है। ये मात्र एक शहर है, यहाँ पे दुर्ग सब थे और ये एक औद्योगिक शहर के रूप में भी इसको देखा गया है चहुंदड़ों को, ठीक है। और यहाँ से हम लोगों को मेकअप का सामान, लिपस्टिक, शीशा, मनका, गुड़िया, सुई, अलंकृत ईंट और बिल्ली का पीछा करता हुआ एक कुत्ता का ये चीज़ यहाँ पे देखने को प्राप्त हुआ है चहुंदड़ों से। चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं, अब रोपड़ की ओर चलते हैं। रोपड़ का जो खुदाई हुआ है उसका उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में खुदाई किया गया है और खुदाईकर्ता के रूप में यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा इसका खुदाई हुआ है उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। और यह पंजाब के सतलज नदी के किनारे स्थित है। रोपड़ जो जगह है वो पंजाब में स्थित है, सतलज नदी के किनारे। और यहाँ जो है मानव के साथ साथ उसके पालतू जानवरों का भी शव को देखने को मिला है। और ये भी कहा गया है कि ऐसा शव जो नौ पाषाण काल में जम्मू कश्मीर के बुर्ज होम से मिला है, ठीक है। जम्मू कश्मीर के नवपाषाण काल, ठीक है, अभी हम लोग कौन सा काल देख रहे हैं, आगे ऐतिहासिक काल देख रहे हैं, और नवपाषाण काल में भी इसी तरह के शव यहाँ पे देखने को प्राप्त हुए हैं। अब देखेंगे बनवाली के बारे में। जो बनवाली है उसके खुदाई किया है रविंद्र सिंह के द्वारा किया गया है और यह बनवाली जो जगह है वो हरियाणा के में स्थित है और इसके समीप रंगोई नदी है, ठीक है। और यहाँ जल निकासी का व्यवस्था नहीं था, जिस तरह आपका हड़प्पा सभ्यता माने हड़प्पा में था, मोहनजोदाड़ो में था, लेकिन यहाँ पे देखते हैं बनवाली में जल निकासी का कोई सुविधा वैसा नहीं था, जिसके कारण से जो घर सब हैं वो सब में सोख्ता मिला हुआ है। मतलब घर में ही, घर के आंगन में हो या घर के बगल में हो, वहाँ पे सोख्ता का निर्माण कराया गया है। और वहाँ की जो सड़कें देखने को मिलती है वो टेढ़ी मेढ़ी रहती है। जैसा आपका हड़प्पा में क्या है, हड़प्पा में और मोहनजोदाड़ो में एकदम जो सड़क का निर्माण किया गया है वो समानांतर किया गया है, एक दूसरे को काटते हुए किया गया है, सीधी रास्तों का निर्माण किया गया है। लेकिन आपका बनवाली में रोड जो है, सड़कें जो हैं वो टेढ़ी मेढ़ी है। चलिए अब आगे देखते हैं। आगे है आपका कालीबंगा। कालीबंगा भी एक बहुत महत्वपूर्ण शहर है। और कालीबंगा का अर्थ क्या होता है? कालीबंगा का अर्थ होता है काली मिट्टी की चूड़ियाँ, ठीक है, काली मिट्टी की चूड़ियाँ। और यहाँ से हमें अलंकृत ईंट, चूड़ी, जूता, जोता हुआ खेत, हल एवं हवन के कुंड भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। और यह जो कालीबंगा है राजस्थान में स्थित है और सरस्वती नदी के किनारे यह स्थित है। सरस्वती नदी अब आपकी सूख चुकी है, लेकिन उस समय यह जो नदी थी जीवित नदियों में से एक था। तो सरस्वती नदी के किनारे यह कालीबंगा शहर है जो राजस्थान में स्थित है। और इसकी खुदाई जो की है बी के थापड़ और बीबी लाल के द्वारा इसका खुदाई किया गया है। अब चलिए आगे देखते हैं धौलावीरा के बारे में। धौलावीरा भी बहुत महत्वपूर्ण शहर था और यह गुजरात में स्थित है और सिंधु नदी का यह सबसे बड़ा स्थल के रूप में भी इसको जाना जाता है। और धौलावीरा की जो खुदाई है रविंद्र सिंह के द्वारा कराया गया था। चलिए अब हम लोग देखेंगे lothal के बारे में। जो lothal शहर है वो एक बंदरगाह के रूप में जाना जाता है और जो lothal है आपका गुजरात में ही स्थित है। और यहाँ पे देखने वाली बात है कि जो lothal है वहाँ जो घर के जितने भी दरवाजे हैं वह सड़कों की ओर खुलते थे। और अगर आप मोहनजोदाड़ो का देखते हैं हड़प्पा का, तो वो सड़क की ओर नहीं खुलते हैं, है ना, दूसरे साइड खुलते हैं।
और यहाँ पे हम लोगों को फारस की मुहरें मिली है और जो विदेशी व्यापार का संकेत करती है, है ना। मुहर यहाँ से प्राप्त हुए हैं जो फारस का है, ठीक है, अफगानिस्तान से उधर का है। और वहाँ पे हम लोगों से ये पता चलता है कि विदेशी व्यापार के यहाँ पे साक्ष्य को देखा गया है। चलिए अब हम लोग देखेंगे, और ये जो आ, आपका lothal है वो युगल समाधान भी यहाँ पे देखने को मिलता है और सती प्रथा के प्रतीक के रूप में भी इसको माना जाता है। चलिए अब हम लोग रंगपुर चलते हैं। रंगपुर आपका गुजरात में है और यहाँ पे धान की भूसी हम लोगों को देखने को मिलती है। और यह जो सभ्यता है, आ, सिंधु सभ्यता है, उसका सबसे बड़ा स्थल धौलावीरा है जो गुजरात प्लस पाकिस्तान है ना, दोनों क्षेत्रों में इसको मिलता है। और पाकिस्तान भारत में सबसे बड़ा स्थल राखीगढ़ी हरियाणा में है। भारत में अगर hadappa sabhyata की बात करते हैं भारत में, तो सबसे बड़ा जो स्थल है आपका राखीगढ़ी हरियाणा में स्थित है। और जो सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा शहर जो कहते हैं मोहनजोदाड़ो को माना गया है, ठीक है, सबसे बड़ा शहर मोहनजोदाड़ो को। अब हम लोग चलते हैं विशेषता के बारे में भी कुछ कुछ जानकारी ले लेते हैं। और जो सिंधु सभ्यता जो है वो एक नगरीय एवं शहरी सभ्यता के रूप में इसको जाना जाता है। और यहाँ की जो सड़कें हैं एक दूसरे को समकोण काटती है, है ना, मतलब इस तरह से यहाँ की सड़कों का निर्माण कराया गया है, ठीक है। और ये भी कहा गया है कि जो सड़कें हैं पूरब से पश्चिम दिशा में जाती है, जिसके द्वारा हवा द्वारा सड़क स्वतः साफ हो जाती है, है ना। जो हवा है उसके द्वारा सड़क का सफाई भी हो जाता है। ये सारी कही बात कही गई है। और वहाँ पे जितने भी नालियाँ को पाई गई है वो सारी की सारी नालियाँ ढकी हुई है। और सिंधु सभ्यता का जो अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार था वो कृषि था, खेती बाड़ी। वहाँ पे खेती के कई साक्ष्य मिले हैं, गेहूं के साक्ष्य मिले हैं, धान के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। और इनका व्यापार जो है विदेशों तक होता था, ठीक है, जैसा अभी मैंने बताया पारस के मुहर यहाँ पे प्राप्त हुए हैं। और इनका जो समाज था, सामाजिक जो जीवन था वो मातृसत्तात्मक था। जैसा वर्तमान समय क्या है, पितृसत्तात्मक है, लेकिन hadappa sabhyata में जो समाज था वो मातृसत्तात्मक जैसा था। और इसकी जो लिपि है भावचित्रात्मक लिपि है, जिसे वर्तमान समय तक पढ़ा नहीं गया है। और इनके मुहरों में सर्वाधिक एक सींग वाले जानवर का चित्र को देखने को मिलता है। और इनके मुहरों में गाय के चित्र नहीं मिले हैं, है ना। जितने भी चित्र मिले हैं सारे के सारे एक सींग वाले जानवर के चित्र मिले हैं, लेकिन गाय का चित्र नहीं मिला है। और बात करते हैं अब बाट की, है ना, सबसे न्यूनतम बाट जो है माप तौल के लिए जो प्रयोग किया जाता है वो 16 केजी का सबसे न्यूनतम, ठीक है, 16 केजी का होता था। और सिंधु सभ्यता के जो लोग थे वो युद्ध और तलवार से परिचित नहीं थे। और सिंधु सभ्यता का जो विनाश का सबसे बड़ा कारण बताया गया है वो बाढ़ को बताया गया है, ठीक है। तो ये सारी बातें थी, आज हमने जाना है सिंधु सभ्यता के बारे में, आदि इतिहास काल के बारे में जाना है, जो हम सबों को जानना बहुत आवश्यक था। और हम लोग भारतवासी सभ्यता को पूरे प्राउडली हम लोग लेते हैं अपने जीवन में, क्योंकि ये जो सभ्यता है दुनिया की सबसे प्राचीन शहरी सभ्यताओं में से एक है। जब पूरी दुनिया खाना बदोश की ज़िंदगी जी रही थी, उस समय हमारे देश में, हमारे देश जो उस समय अखंड भारत के रूप में था, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, हिंदुस्तान, ये सारे एक कंट्री में काउंट होते थे। तो उस वक्त हमारा जो देश है वो एक शहरी सभ्यता के रूप में विकसित हो रहा था। तो इसके द्वारा हम सभी को जान पाते हैं कि हमारा जो देश है वो एक शहरी सभ्यता के रूप में काफ़ी विकसित रहा है प्राचीन काल में। तो इसलिए हम सभी भारतीयों को इसकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी था। तो चलिए, ये सारी बातें थी आज के इस वीडियो में। आज हमने आद्य इतिहास काल के बारे में बताया, hadappa sabhyata के बारे में, सिंधु सभ्यता के बारे में और सिंधु सभ्यता से जुड़ी हुई प्रमुख स्थलों के बारे में जाना है। तो ये सारी बातें हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान दीजिए, सुरक्षित रहिए और अपना ख्याल रखिए और सदा खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।